ओम वंदेगवा मात्र मित्रो स्वास्थे रक्षा से प्रभाप सबका स्वागत करती है मित्रो जहां एक दमपत्ती का विवाह होता है वहां से ही घर वाले एक दो-चार महिने बीते हैं और यदि आपने उनको कुछ खबर नहीं दी खबर अब समझ सकते हैं मैं किस खबर की ब दादादी बनना है जल्दी से नाती पोता या पोता पोती हमें दो ताकि हम उसके साथ खेल सके हैं यह तक बहाना होता है पर हां उनका मुलू देशे क्या होता है हम आपको बता दें मुलू देशे उनका यह होता है कि आप जल्दी से जल्दी माता-पिता बने अधिक वीरे लुप यह नहीं किया और वैसे ही महिला ने भी आपना चरित्र का पालन कि अनिकि वह बीड़ी चरित्रवान रही है तो ऐसे जो दमपत्ती होते हैं उनकी जो शंतान होती है लुप साल से लेरीज़ साल के अंदर तो उसका जो एक प्रकृती होती है यह उसकी तिवर होती है और उसके बाद यदि आप देखें कि जिनको 3-4 साल हो जाते हैं यहीं कि समय बीच जाता है और बहुत अधिक मैथून करते हैं कि वीरे बहाते हैं तो उसके बाद उनकी संतान कमजोर हो जाती है कारण क्या है विद्रो यदि आपने पहले थोड़ा अपने ब्रह्मचरे का पा बीच है और यदि आपका बीच जितना बहेगा उतना वो कमजोर होता चला जाता है तो यदि आप जल्दी माता-पिता बन जाते हैं तो आपका बीच मजबूत होता है और आप एक अच्छे स्वस्त और मजबूत शिशु को जन्म दे सकते हैं इसलिए आपके घर के बड़े बच्चे कहां गलती कर देते हैं वो विश्य अलग है और अभी मैं आप पो जो बताने जा रही हूं कि यदि आप वीरे बहुत ज्यादा बहाद देते हैं विवहा के बाद लोग चार-चार-चार-पांच-पांच बार भी मैथुन करते हैं तो उसमें वीरे बहुत अधिक हैं और अभी तो हमने विवहा किया अभी मजें नहीं करेंगे महां निकल गया तो भाद में आपको बच्चे की रुप में सजा और आप देख रहे जिए जुन ने बहुत अधिक में थुन किया उसके दो तीन-चार साल बाद उनको बच्चे हुए हैं तो उनके बच्चे आज कैसे हैं या कुछ लोग तो बच्चे होने को ही तरस गई हैं क्योंकि उनको दवाईयां खाई हैं महिला उन्हें जो दवाईया पर पहले आपका बच्चा हो जाता है तो बच्चा आपका स्वस्त होगा इसलिए माता बिता कहते हैं कि भई हमें जल्दी से नाति पोता देदो ताकि आप उसके बाद वीरे नाश करें तो उसमें आपका बच्चा कमजोर ना हो मित्रो कितनी बड़ी बात है पर विशे कहा माँ के बढ़ों को यसाध कुछ भाते पता होती हैं कैते हैं और नाहीं आपको इसलिए आपवचे बच्च स्वस्त ह होते हैं और और दूसरे बच्चे मने बता दिया, आप अपने आपस परस देख सकते हैं, मैंना कोई अलग नहीं बता रही ह Lord, हाँ, यदि आप पती पतनी होने के बाद सयम से रहते हैं, विवाक के बाद भी आप सयम से रहते हैं, और उसके 3-4 साल बाद भी आपको बच्चा होता है तो आपका बच्चा स्वस्थ हो सकता है पर दिन में 2-3-4 बार यदि एक्रिया कर रहे हैं तो आपका बच्चा स्वस्थ नहीं हो सकता क्योंकि इसमें बहुत सी हानिया हो जाती है इसे जब हमसे कोई प्रशन करता है तो हम क जाते हैं तो इन कुछ निर्देशों का पालन करें और जब आप मातापिता नहीं बन परें तो हमने महिला विशेश में वीडियो दिया है कि आप महिलाओं को क्या करना चाहिए कि जो आप कलतिया कर चुके उनको सुधारे बिना तो संभवी नहीं है समाधान होना तो कुछ व प्लेश परिवार का हिस्सा बनेगा अपने नय नय विवा किया है तो हमारी प्लेश परिवार में हमने और भी वीडियो दिये है कि आपसी दमपत्ती में कैसा संबंध होना चाहिए आप में कैसे एक दुसरे के संबंध से संबंध होने चाहिए ताकि आपकी जो संबंध मच जूद बने और आप एक अच्छा जीवन जीएं और अपने ग्रस्त जीवन को एक जिसे कहें तो आनंद मैं बना सकें धन्यवाद वंद्यमात्रम